हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे नाइन्थ स्टैंडर्ड के Maths 2 Geometry का चैप्टर नंबर 2। हम लोगों ने इसका Practice Set 2.2 शुरू किया था, जिसका एक लेक्चर हो गया है। आज हम इसका Lecture 2 करेंगे। Lecture 1 में मैंने आपको first, second and third question कराए थे। अगर आपने ये video नहीं देखा है तो यहाँ पे कॉर्नर में ऊपर यहाँ पे एक लिंक आएगा, वो लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो इसका फर्स्ट Lecture 2.2 का फर्स्ट Lecture आपको वहाँ पे मिल जाएगा। I am sure आपने वो देखा होगा और आपको प्रॉपर्टीज समझ में आई होगी। एक बार Lecture 1 देख लिया तो आगे के क्वेश्चंस ईजी हो जाएंगे। अब हम शुरू करेंगे फोर्थ क्वेश्चन। ये वाला फिगर है देखो फोर्थ का। तो फोर्थ क्वेश्चन में दिया है, in figure 2.21 if ray B A is parallel to ray D E, B A देखो यहाँ पे है और डी ई यहाँ पे, ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है। Okay, angle C is equal to 50 degree, ये रहा एंगल सी 50 डिग्री दिया हुआ है, and angle D is equal to 100 degree, ये एंगल डी 100 डिग्री दिया हुआ है। Find the measure of angle A B C, ये वाला जो एंगल है ना ए बी सी, ये आपको फाइंड करना है। हिंट क्या दिया है वहां पे, draw a line passing through point C, ये जो सी है ना इससे एक लाइन बनानी है जो इसके थ्रू पास हो। कैसी होनी चाहिए line? And parallel to line A B, ये जो लाइन ए बी है ना इसको पैरेलल होनी चाहिए। तो सी के थ्रू एक ऐसी लाइन बनाएंगे, ऐसी वाली, ठीक है, जो ए बी को पैरेलल हो। उससे क्या होगा, उससे हम लोग Parallel Lines की जो सारी प्रॉपर्टीज है वो यूज कर पाएंगे। तो हम लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं, ये जो हिंट है इसको कंस्ट्रक्शन बोलते हैं ना, कोई अलग चीज आप फिगर में बनाओ उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन में हम लोग एक लाइन बनाएंगे ऐसी जो ए बी को पैरेलल होगी, उसको नाम दे देते हैं एक्स वाई। ये लाइन बना दी मैंने एक्स वाई, जो क्या है पैरेलल टू ए बी। अब ये एक्स वाई जो है वो ए बी को पैरेलल है, ठीक है, हमने बनाया ही ऐसे उसको, बट ए बी तो डी ई को पैरेलल है, तो मैं बोल सकता हूं ना कि एक्स वाई डी ई को भी पैरेलल होगी ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये तीनों लाइन 1 2 3, ये तीनों एक दूसरे को पैरेलल है। अभी हम लोगों को ए बी सी फाइंड करना है, ये वाला फाइंड करना है ना एंगल, तो कैसे फाइंड करेंगे देखो, आपको दिख रहा है कि ये यहाँ पे जेड बनता है ऐसे। अगर आपको ये एंगल मिल गया पूरा तो ये एंगल तो इक्वल टू आ जाएगा, जेड है इसलिए Alternate Angles, क्योंकि ए बी और एक्स वाई तो पैरेलल है। बट यहाँ पे ये एंगल में आपको इतना 50 पता है लेकिन ये नहीं पता, ठीक है। तो अगर आपको ये मिल गया तो भी आपका काम हो जाएगा, है ना। दूसरा तरीका ये है कि देखो ये ए बी और ये लाइन पैरेलल है, पर यहाँ पे सी बन रहा है, देखो सी मतलब इंटीरियर एंगल, तो ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल दोनों को ऐड करूंगा तो कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा ना, Interior Angles आर सप्लीमेंट्री। तो अगर कहीं से आपको ये भी मिल गया तो भी आप ये फाइंड कर सकते हैं। तो ये फाइंड करने के दो तीन तरीके हैं, ओके, आप जो चाहिए तरीका यूज़ कर सकते हैं, आपको हमेशा मार्क्स सेम आएंगे क्योंकि आपको आंसर भी सेम आने वाला है। तो मैं यहाँ पे क्या यूज़ कर रहा हूँ, देखो ये यहाँ पे 100, ये वाला जो एंगल है यहाँ पे देखो ये सी बन रहा है, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है ना, तो ये 100 है तो ये कितना होगा, इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होने चाहिए, तो ये फाइंड कर सकते हैं ना हम। तो इसको पहले ओरली सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब D E parallel C Y है तो ये 100, तो ये कितना होगा, 80 डिग्रीज। क्यों 80 होगा? बिकॉज सप्लीमेंट्री होता है इंटीरियर एंगल, सी बन रहा है, सी मतलब इंटीरियर एंगल्स, लाइंस अगर पैरेलल है तो इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होंगे। अगर ये 80 और ये 50, ठीक है, तो ये पूरा एंगल क्या बन जाएगा टोटल, 80 प्लस 50 कितना होता है, 130 डिग्रीज। अब ये देखो, ये Z दिख रहा है आपको, Z है और ये वाला लाइन और ये वाला लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल आएंगे। ये वाला एंगल कितना है, देखो हमने अभी लिखा 130 डिग्रीज ना, ये बड़ा दिख रहा है, टेंशन मत लो देख के, ये पूरा एंगल यहाँ से लेके यहाँ तक का, मतलब ये एंगल जो है ना वही है, तो वो कितना है 130, तो ये एंगल भी आपको 130 आएगा क्योंकि Z दिख रहा है यहाँ पे। प्रॉब्लम है इसमें, यही पूछा था उसने, ठीक है। दूसरा तरीका बताऊं, चलो सेकंड तरीका करते हैं इसका। अब ये Z दिख रहा है आपको, है ना Z, इसमें ये लाइन और ये लाइन तो पैरेलल है, अभी देखा था हमने। तो अगर ये 100 तो ये कितना आएगा टोटल, ये भी 100 आएगा ना, क्योंकि Z बन रहा है, Alternate Angles इक्वल होते हैं, तो ये पूरा एंगल 100 है। तो अगर ये 50 है तो ये जो एंगल है वो कितना होगा, 50 होगा ना, दोनों को मिला के 100 बनना चाहिए, बिकॉज ये 100 तो ये पूरा एंगल 100 होता है, तो ये एंगल मुझे 50 आ गया। ओके, अब यहाँ पे देखो C बन रहा है, उल्टा बन रहा है ना C, तो इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री, तो इसको और इसको ऐड करेंगे तो 180 डिग्री आएगा, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, 180 डिग्री ऐड होने के लिए यहाँ पे 130 आना पड़ेगा ना, तो ये आ जाएगा 130 डिग्री। सेम आंसर आया, पहले भी ये 130 आया था, ये वाले मेथड से भी 130 आया। ओरली मैं दोनों मेथड बता रहा हूँ, जब सॉल्व करूंगा तो सिर्फ एक ही मेथड बताऊंगा। पक्का समझा ओरली क्या किया मैंने? चलो इसको सॉल्व करते हैं। अभी ये इरेज कर रहा हूँ, नहीं समझा तो टेंशन मत लो। ये कंस्ट्रक्शन किया मैंने, X Y passing through C such that X Y is parallel to A B. इसको ऐसे लिखेंगे, गिवन इंफॉर्मेशन में दिया है ray B A parallel ray D E, फिर एंगल सी 50 दिया हुआ है। अब ये एंगल सी ये वाला एंगल है तो इसको नाम दे देते हैं बी सी डी। सिर्फ एंगल सी लिखेंगे ना तो कंफ्यूजन होगा कि ये वाला है कि ये वाला, इसलिए angle C equal to angle B C D लिख दिया, इक्वल टू 50 डिग्री। सेम है ना, सी एंगल और बी सी डी। फिर एंगल डी कितना दिया देखो 100 डिग्री, तो एंगल डी 100 है लेकिन एंगल डी भी सिर्फ लिखेंगे तो कंफ्यूजन होगा, इसलिए ई डी सी बोलते हैं उसको।
E D C equal to hundred degree. पूछा क्या है, find the measure of angle A B C, तो मैंने लिख दिया measure of angle A B C. Construction क्या किया हमने, एक लाइन बनाई एक्स वाई, तो draw line X Y passing through point C, ये सी के थ्रू पास होना चाहिए, and parallel to line A B, और ये जो लाइन बना है वो ए बी को पैरेलल होना चाहिए। ये हमने बना दिया। अब ये यूज करके हम लोगों को इसका वैल्यू निकालना है, किसका, ए बी सी का। मैंने ओरली आपको पूरा बता दिया कि कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब वो यूज़ करके हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे मैं पहले यूज़ कर रहा हूँ कि ये तीनों लाइन एक दूसरे से पैरेलल है। क्या बोल सकता हूँ मैं कि X Y is parallel to A B? Construction किया है ना हमने, कंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है X Y is parallel to A B, तो फर्स्ट पॉइंट है X Y is parallel to A B. Reason क्या लिखेंगे, कंस्ट्रक्शन। ओके, ये हमने ही बनाया। सेकंड क्या बोल सकता हूँ, अच्छा यहाँ पे वन मत लिखो नंबर, नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। यहाँ पे इसको नंबर ऐसे दे दो वन। फिर दूसरी चीज़ मैं बोल सकता हूँ A B is parallel to D E, ये वही दिया है ना, देखो A B is parallel to D E. आप बी ए को ए बी बोल सकते हो, रे नहीं लिखोगे तो चलेगा। तो मैं बोल सकता हूँ A B is parallel to D E given and A B is parallel to D E given, ये हो गया टू। अब मैं क्या बोल सकता हूँ, एक्स वाई ए बी को पैरेलल है एंड ए बी डी को पैरेलल है, तो एक्स वाई डी को भी पैरेलल हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो मैं लिख दूंगा from one and two X Y parallel to D E, ठीक है। एक्स वाई ए बी को पैरेलल है, ए बी डी को पैरेलल है, A B A B same है देखो, तो एक्स वाई इसको भी पैरेलल होगा, मतलब ये जो लाइन बनाया वो डी ई को भी पैरेलल होगा। ओके, ये फिगर काट के नीचे पेस्ट करूँगा ताकि आपको समझ में आए क्या सॉल्व कर रहे हैं उसमें, क्योंकि ये तो इन्फॉर्मेशन हमको पता है ऑलरेडी, ठीक है। फिर पूरे पेज पे बता दूंगा कैसे सॉल्व किया, क्योंकि ऐसे बार बार ऊपर नीचे करूंगा ना, ऐसे ऊपर नीचे करूंगा तो आपको कंफ्यूजन होगा। ओके, तो ये हमको आ गया एक्स वाई पैरेलल डी, इसको नंबर दे दिया हमने थ्री। अब मैं ये वाला सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ, एक्स वाई और डी पैरेलल है, तो ये जो सी बन रहा है ना यहाँ पे, उसमें मैं बोल सकता हूँ X Y is parallel to D E, और ये जो लाइन है डी सी, ये उनका ट्रांसवर्सल है ना, उनका ट्रांसवर्सल मतलब ये दोनों Parallel लाइन को काट रहा है। अगर ये दोनों Parallel लाइन को काट रहा है तो वो ट्रांसवर्सल हो गया, और अगर ये सी बन रहा है तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल क्या होंगे, ये लोग दोनों सप्लीमेंट्री होंगे। तो कैसे लिखेंगे हम लोग, X Y parallel D E and C D is their transversal. C D is the transversal, therefore I can say this angle plus this angle is 180 degree. क्यों? Interior angles are supplementary. ऐसे लिखूंगा, X Y parallel D E and C D is the transversal, therefore this angle plus this angle is 180 degree. ये this angle कहां से आया था? E D C plus D C Y, ये वाला, ठीक है। ये C में ये दोनों एंगल बन रहे हैं, ये और ये, दोनों का सम करूंगा तो 180 आना चाहिए because interior angles are supplementary. E D C का वैल्यू क्या है? 100 है ना, ई डी सी का वैल्यू 100 है, तो यहाँ पे 100 सब्स्टिट्यूट करो तो बोलूंगा therefore 100 degrees plus measure angle D C Y is equal to 180 degree. इसमें 100 को उधर भेज देंगे तो डी सी वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा? 180 माइनस 100 विच इज 80, ये आ जाएगा 80 हो जाएगा ना, 180। ये देखो 100 इधर पॉजिटिव है, उधर जाके क्या हो जाएगा? नेगेटिव। 180 माइनस 100 80 आ जाएगा। एक बार फिगर में देख लो, अगर ये 100 तो इसको 80 होना ही पड़ेगा बिकॉज इसका और इसका सम 180 आना चाहिए। तो ये मुझे मिल गया, कितना मिल गया? 80 डिग्री। अब मुझे ए बी सी का वैल्यू चाहिए, मुझे पता है A B C and B C Y में जेड बन रहा है। बी सी वाई कैसे निकालेंगे? B C Y 50 plus 80 होना चाहिए ना, क्योंकि बी सी वाई क्या होगा? B C D plus D C Y, ऐसे ही होगा ना, लिख सकता हूँ ना मैं 50 प्लस 80। तो हम लोग बी सी वाई का वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखो ऐसे लिखेंगे, ये जो पूरा एंगल है बी सी वाई, ये आएगा B C D plus D C Y. Angle addition property, क्योंकि ये जो बड़ा एंगल है इसमें ये दो एंगल बन रहे हैं, एक प्लस दो, दोनों को ऐड करके ये बड़ा एंगल बनेगा बी सी वाई, इसको बोलते हैं angle addition property. B C D का वैल्यू क्या है? 50 डिग्रीज। देखो B C D 50 degrees and D C Y कितना आया? 80 डिग्रीज। अब भी फाइंड आउट किया था, तो 50 प्लस 80 हो जाएगा 130। तो बी सी वाई का वैल्यू मुझे मिल गया 130 डिग्रीज। जैसे मुझे बी सी वाई का वैल्यू मिल गया, मुझे ए बी सी का वैल्यू मिल गया। क्यों? यहाँ पे देखो जेड बन रहा है ऐसे, तो ये एंगल एंड ये एंगल इक्वल होना चाहिए। अगर ये 130 तो ये भी 130, क्यों? जेड मतलब Alternate Angles. तो ये बी सी वाई का वैल्यू यूज करके हम लोग लिख सकते हैं। लेकिन ये लिखने के लिए जेड कैसे बन रहा है, देखो जेड में A B parallel to X Y दिया हुआ है लाइन, हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन लिया था A B parallel to X Y, और ये जो बीच में लाइन है बी सी, वो उनका ट्रांसवर्सल है। ट्रांसवर्सल मतलब जो Parallel Lines को काटता है, कोई भी लाइंस को काटता है ना उसको ट्रांसवर्सल बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे आप इमेजिन कर लो कि ये Parallel Lines को काट रहा है बी सी, इसलिए उनका ट्रांसवर्सल है। तो मैं लिखूंगा A B parallel to X Y and B C is their transversal, therefore angle A B C is equal to angle B C Y, alternate angles, but B C Y is 130। अब भी फाइंड किया मैंने, देयरफॉर ए बी सी भी 130 होगा। आया समझ में? ऐसे लिखूंगा इसको, A B parallel X Y and B C is the transversal. तो ये Z बन रहा है, इसलिए A B C is equal to B C Y. Reason क्या है, Z मतलब Alternate Angles, but B C Y का वैल्यू क्या है देखो 130 डिग्री, तो बी सी वाई के जगह पे 130 डिग्री लिख दिया, तो ए बी सी की वैल्यू क्या आ गई 130 डिग्री। आया समझ में? मैंने इसका एक और तरीका बताया था आपको कैसे सॉल्व करेंगे, उससे ट्राई करेंगे क्या? वीडियो पॉज करके एक बार देख लो, ये ऊपर वाला पार्ट जो मैंने आगे वाले पेज पे लिखा था वो यहाँ पे डाल दिया। सोल्यूशन लंबा लग रहा है लेकिन मैंने आपको ओरली एक्सप्लेन किया तब आपको समझ आ गया होगा कि ये बहुत ज़्यादा सिंपल है। दो मेथड से मैंने आपको ओरली एक्सप्लेन किया और उसमें से एक मेथड मैंने रिटर्न वे में आपको एक्सप्लेन करके दिया। सेम वे में आपको जो सेकंड मेथड है ना वो भी ट्राई करना चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता ना आपको क्या क्लिक होगा एग्जाम में। हो सकता है आपको मेथड वन क्लिक हो, हो सकता है मेथड टू क्लिक हो, दोनों से आंसर तो सेम ही आना है, लेकिन हर जगह रीज़न लिखना नहीं भूलना, जो भी लिखा उसका रीज़न होना चाहिए, हवा में कुछ नहीं लिखना, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, खुद के नोटबुक में कर लिया, चलो नेक्स्ट करते हैं। तो ये फोर्थ क्वेश्चन हो गया अपना खत्म। ओके, अभी हम लोग इसका फिफ्थ करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है इन फिगर 2.22, ये वाला figure, ray A E is parallel to ray B D. A E ये वाला है, देखो ये ए ई एंड बी डी ये दोनों पैरेलल है, दिख रहा है एकदम क्लियरली दिख रहा है फिगर में। Ray A F is the bisector of angle E A B, E A B का बाइसेक्टर है ए एफ। बाइसेक्टर मतलब एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, एंगल बाइसेक्टर ये एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो ये एंगल था ना ई ए बी, तो इसके दो इक्वल पार्ट्स बन गए, इसलिए उसको नाम उसने एक्स एक्स दे दिया। दोनों इक्वल होंगे ना, जो भी मेजर होगा, अपने को नहीं पता क्या मेजर, लेकिन जो भी आएगा इधर और इधर सेम आएगा। वैसे ही ray B C is the bisector of angle A B D, ये ए बी डी है और ये बी सी उसका बाइसेक्टर है। तो अगर ये एंगल का बाइसेक्टर है तो ये दो अलग अलग टुकड़े होंगे लेकिन इक्वल होंगे, इसलिए उसको नाम दे दिया है वाई वाई। वाई क्यों दिया है? क्योंकि एक्स यूज किया ना तो ऐसे बोलेंगे कि ये और ये इक्वल है, पता नहीं ये इक्वल है कि नहीं, ठीक है, इसलिए उसको एक दूसरा नाम दे दिया वाई वाई। डरो मत, ये एक्स और वाई का वैल्यू फाइंड नहीं करने बोल रहा है वो, ऐसे ही कुछ भी नाम दे दिया। इसको रोहित भी नाम दे सकता था, रोहित, तो इसको भी देना पड़ता था रोहित, ठीक है, क्योंकि दोनों इक्वल आने वाले हैं। Prove that line A F is parallel to line B C. तो ये जो ए एफ बाइसेक्टर है और ये बी सी बाइसेक्टर है, प्रूव करना है कि पैरेलल है एक दूसरे को। ए ई और बी डी दिया हुआ है, ठीक है, देखो ए ई और बी डी दिया हुआ है, कुछ एंगल्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है और बोला है ये जो ए एफ है और बी सी है, प्रूव करो कि ये पैरेलल है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, फिगर में ही देख के समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये एक्स देख के और वाई देख के आधे लोग बोलेंगे अरे भाई ये क्या दे दिया है, फिर से इसमें अलजेब्रा घुसा दिया, ऐसे इक्वेशन इन वन वेरिएबल समझ में नहीं आता है, एट्थ स्टैंडर्ड में स्कूल में ओमिट कर दिया था, ठीक है, क्या फ़र्क पड़ता है, एक्स वाई को इग्नोर करना है, ठीक है, बहुत ही सिंपल कैलकुलेशन है, उसका वैल्यू नहीं निकालना।
देखो ओरली करूँ क्या पहले, अपना यही मेथड सही है ना, पहले ओरली करते हैं फिर लिख के बताता हूँ तो आपको लगता है कि सिंपल है, ठीक है। अब उसने बोला है A parallel to B D, A E ये है, बी डी ये है, पैरेलल है, और ये उनका ट्रांसवर्सल है क्योंकि ये उनको काट रहा है। तो ये क्या बन रहा है, देखो टेढ़ा जेड बन रहा है, दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना, जेड ही है ना ये, ऐसे वाला जेड है, देखो ऐसे, पर ये डायग्राम को घुमा दिया है ना थोड़ा, इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल इक्वल आएंगे। क्यों बोल सकता हूँ? बिकॉज ये जेड में Alternate Angles बन रहे हैं, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ ये एंगल एंड ये एंगल इक्वल है। ये एंगल की वैल्यू क्या है, इसका नाम ई ए बी है, लेकिन क्या मैं इसको बोल सकता हूँ ये x plus x two x है, है ना। तो मैं बोल सकता हूँ कि ये टू एक्स है, this will be, this angle will be equal to this angle, alternate angle, और ये एंगल है टू वाई, तो मैं बोल सकता हूँ इक्वल टू टू वाई। दोनों तरफ टू से डिवाइड करो या टू कैंसिल कर सकते हो ना दोनों तरफ, तो क्या आ गया आपको, आपको आ गया x is equal to y. ये देखो x is equal to y, ये वाला देखो, क्या इसमें मैं बोल सकता हूँ x और y इक्वल है? यस, दिया हुआ है, हमने अभी फाइंड किया, लेकिन ये x और y तो Alternate Angles है। अगर वो Alternate Angles हैं तो मैं बोल सकता हूँ ना A F is parallel to B C, कौन से टेस्ट से? Alternate Angles Test से। हो गया काम। समझा क्या किया? पहले हम लोगों ने जो इन्फॉर्मेशन दिया था उससे फाइंड आउट किया कि two x equal to two y, two two cut हो गया तो बचा x equal to y. X equal to y मतलब क्या है, ये एक्स इक्वल टू ये वाई, बट ये तो जेड में आ रहा है, जेड मतलब Alternate एंगल, अरे Alternate एंगल है तो उनकी जो लाइंस है वो पैरेलल होनी ही चाहिए। कौन सी lines? A F parallel B C. कौन से टेस्ट से? Alternate एंगल टेस्ट से। इजी है ना? कैसे लिखेंगे इसको? तो यहाँ पे गिवन क्या लिखा मैंने, ray A E parallel to ray B D, ये दिया हुआ है। A F is the bisector of E A B, ये भी दिया हुआ है। Ray B C is the bisector of A B D, ये भी दिया हुआ है। प्रूफ क्या करना है, line A F parallel line B C, वो भी लिख दिया मैंने यहाँ पे। प्रूफ कैसे करेंगे? सबसे पहले ये जो इन्फॉर्मेशन दी है ना extra, A F is the bisector of E A B, वो यूज करते हैं। तो ये ए एफ अगर ई ए बी का बाइसेक्टर है तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल इक्वल हो जाएंगे। ये रेड वाली चीज़ कंफ्यूज कर रही है तो इसको हटा देते हैं। अगर ए एफ इसको बाइसेक्ट कर रहा है ई ए बी को, तो मैं बोल सकता हूँ ये एंगल और ये एंगल इक्वल है। ये एंगल का नाम क्या है, ई ए एफ, और ये एंगल का नाम है फैब, एफ ए बी। दोनों इक्वल आएंगे और उसका नाम दे देते हैं एक्स। पता है मुझे क्वेश्चन में दिया है, लेकिन आप ऐसे लिख दो, हो सकता है क्वेश्चन में ये एक्स नहीं दिया हो, खाली बोला हो बाइसेक्टर है, ठीक है। तो आदत डालो के ऐसे लेंगे एक्स।
और मैं बोल सकता हूं ई ए बी क्या होगा, E A B will be nothing but E A F plus F A B, क्योंकि ये बड़े एंगल में ये दो छोटे छोटे एंगल है, तो ये बड़ा angle will be equal to this छोटा एंगल प्लस दिस छोटा angle. E A B is equal to E A F plus F A B. जब भी एंगल्स ऐड करके बताएंगे, एक बड़ा angle equal to sum of two छोटा एंगल्स, तो एंगल एडिशन प्रॉपर्टी होता है ना। बट इसका और इसका मेजरमेंट क्या है, अब भी हमने लिया था कि मेजरमेंट है एक्स, तो इसके जगह पे भी एक्स लिखो, इसके जगह पे भी एक्स लिखो, क्या आ जाएगा x plus x which will be equal to two x. तो मुझे क्या मिल गया, E A B is equal to two x. E A B मतलब ये पूरा एंगल, फिगर में से देख के इजीली समझ रहा है, लेकिन लिख के एक्सप्लेन तो करना पड़ेगा। ई ए बी कितना है, x plus x two x. Similarly ये ए बी डी के लिए क्या लिखेंगे हम लोग, B C is the bisector of A B D दिया हुआ है ना, तो मैं बोल सकता हूं let A B C is equal to C B D, दोनों एंगल इक्वल आएंगे, बाइसेक्टर है इसलिए। एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, एंगल को दो इक्वल टुकड़ों में डिवाइड करता है। तो ए बी सी और सी बी डी इक्वल ले लो और क्या आएगा उसका वैल्यू वाई, ठीक है। गिवन जो दिया था वो लिखा, फिर इसका मेजरमेंट वाई ले लिया। लेकिन ये जो बड़ा एंगल है ए बी डी, ये क्या है, it is sum of two छोटा angles A B C plus C B D, क्योंकि ये पूरा एंगल ये दोनों एंगल से ही बन रहा है। कौन से दोनों एंगल से, वन प्लस टू, तो वाई प्लस वाई क्या आ जाएगा, वाई प्लस वाई आपको आ जाएगा टू वाई। तो मैं बोल सकता हूं कि A B C plus C B D angle addition property y plus y will be equal to two y. तो ये मेजरमेंट आ गया टू एक्स, ये मेजरमेंट आ गया टू वाई, ठीक है। यहां तक मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब हम लोग यूज करेंगे ये वाला प्रॉपर्टी जो दिया है, ray A E parallel to ray B D. अगर A E parallel to B D है तो यहाँ पे जेड बन रहा है, देखो A E parallel to B D and ये जो लाइन ए बी है दोनों Parallel Lines को काट रहा है, तो वो उनका ट्रांसवर्सल है। A E parallel B D and A B is the transversal. तो मैं बोल सकता हूँ E A B is equal to E B D because ये एक जेड बन रहा है, Alternate Angles. लेकिन ई ए बी का वैल्यू क्या है, टू एक्स, ए बी डी का वैल्यू क्या है, टू वाई। टू एक्स कहाँ से मिला, फ्रॉम टू, एंड टू वाई कहाँ से मिला, देखो इक्वेशन नंबर फोर, तो फ्रॉम टू एंड फोर लिख दिया। दोनों साइड टू टू कट हो जाएगा, क्या बचेगा, एक्स इक्वल टू वाई, है ना। मुझे क्या प्रूव करना है, मुझे प्रूव करना है कि A F parallel B C है। तो ये A F parallel B C prove करने के लिए मेरे पास तीन टेस्ट है, alternate angle test, corresponding angle test and interior angle test. अब यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि ये लाइन ऐसे दिखाऊंगा तो जेड बन रहा है, मतलब Alternate Angles होंगे तो लाइंस पैरेलल हो सकती है। कौन से एंगल्स, ये वाला और ये वाला। इसका नाम क्या है, एफ ए बी, और इसका नाम ए बी सी। तो एक्स एफ ए बी हो सकता है क्या, देखो यहाँ पे एक्स एफ ए बी हो सकता है, तो एक्स के जगह पे एफ ए बी लिख दिया। एंड वाई ए बी सी हो सकता है क्या, यहाँ पे देखो वाई ए बी सी है ना, तो वाई के जगह पे ए बी सी लिख दिया, मतलब F A B equal to A B C आ गया। But F A B and A B C तो Alternate Angles है। अगर वो Alternate Angles हैं तो जो लाइंस उनको बना रही है ना ये दो, ये दोनों पैरेलल है। कौन सी है? A F and B C. कौन से टेस्ट से? Alternate Angles Test. हो गया, हेंस कॉमा प्रूव्ड। बच्चों ओरली किया था, बहुत ईजी है, लिखने की आपको प्रैक्टिस डालनी पड़ेगी क्योंकि हर जगह आपको रीजन लिखना पड़ता है। तो ये पहले पहले डिफिकल्ट लगेगा। अभी तक आप Geometry का सेकंड चैप्टर ही कर रहे हैं। सबको नाइन्थ स्टैंडर्ड का Geometry बहुत डिफिकल्ट लगता है क्योंकि पहली बार लाइफ में हर चीज़ का रीजन देना पड़ता है। ऐसे ही टाइम पास में कुछ भी नहीं लिख सकते। ओके, Video पॉज करो, आराम से कॉपी करो। इसके तीन सेक्शन है, देखो पहला सेक्शन ये, दूसरा सेक्शन ये और तीसरा पार्ट ये वाला। ठीक है, नोटबुक में कॉपी कर लो। नेक्स्ट करते हैं। तो अपना फिफ्थ क्वेश्चन भी हो गया खत्म। ठीक है, ये भी हम लोगों ने प्रूव कर दिया। अभी सिक्स देखते हैं। सिक्स बहुत ही डिफिकल्ट दिख रहा है, लेकिन सिक्स्थ और फिफ्थ में हार्डली कोई फर्क है। आपको अगर फिफ्थ समझाना तो सिक्स्थ बहुत ही इजीली समझ जाएगा। चलो देखते हैं सिक्स्थ में क्या है। A transversal EF of line AB and line CD. Line AB देखो ये वाला and line CD. Transfer कौन है? EF transversal. काट रहा है ना लाइंस को, इसलिए उसको ट्रांसवर्सल बोलते हैं। Intersects the lines at point P and Q. ये ट्रांसवर्सल देखो लाइंस को कहाँ काट रहा है? P पे एंड Q पे। Ray PR and ray QS are parallel. PR and QS parallel है, ठीक है, ये दिया हुआ है parallel. And bisectors of angle BPQ and PQC. BPQ का बाइसेक्टर PR है, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल, एंड QS किसका बाइसेक्टर है? PQC का, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल हो जाएंगे। ये दोनों इक्वल है क्या, वो अभी तक नहीं पता। तो प्रीवियस क्वेश्चन में जैसा किया था ना, इसको x और इसको x ले लेंगे एंड इसको y एंड इसको y ले लेंगे, ठीक है। वो बोल रहा था बाइसेक्टर है ना, बाइसेक्टर मतलब ये दो टुकड़े बनेंगे वो इक्वल होंगे, इधर भी दो टुकड़े बनेंगे वो इक्वल होंगे, करेक्ट। और उसने बोला है कि ये दोनों लाइन पैरेलल है, ठीक है। अभी जो गिवन डेटा है वो यूज करते हैं। ये दोनों लाइन पैरेलल है ना, मैं बता रहा हूं पैरेलल कैसे आ रहा है। ऐसे पैरेलल है, देखो यहाँ पे Q S and P R बोला है उसने यार पैरेलल, बाइसेक्टर्स भी दिया था इसलिए मैंने एक्स एक्स वाई वाई ले लिया। अब देखो ये जेड दिख रहा है आपको, है ना जेड, अलग से जेड बना के बताऊं क्या है पूरा, पी आर क्यू एस और ये पी क्यू वाला। देखो यहाँ पे ये पी आर, ये क्यू एस और ये बीच में पी क्यू, ठीक है। ये वाला एंगल एक्स और ये वाला एंगल वाई, दिख रहा है जेड बन रहा है।
ये एंगल्स क्या आएंगे बताओ? ये लाइन पैरेलल है और Z बन रहा है। अगर लाइन पैरेलल है और Z बन रहा है मतलब वो दोनों एंगल कॉन्ग्रुएंट है, मतलब मैं बोल सकता हूं x और y इक्वल है। क्यों बोल सकता हूं? बिकॉज Z बन रहा है ना, तो x equal to y alternate angles होगा ना, तो x और y इक्वल है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया x इक्वल टू y। दोनों साइड को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, कर सकते हो ना दोनों साइड को 2 से मल्टीप्लाई, तो ये बन जाएगा 2x, ये बन जाएगा 2y। अब ये 2x मतलब ये पूरा एंगल ना, x प्लस x 2x हो जाएगा ना, मतलब कौन सा एंगल, BPQ। तो मैं बोल सकता हूं angle BPQ equal to 2y, 2y मतलब ये पूरा एंगल, कौन सा एंगल है, PQC, ठीक है। तो BPQ और PQC इक्वल आ जाएंगे, लेकिन BPQ और PQC क्या है, इधर देखो BPQ एंड PQC, ये तो Z बन रहा है भाई। Z के ये वाले दोनों एंगल अगर कॉन्ग्रुएंट है तो, तो मैं बोल सकता हूं कि दो लाइंस जो इनको एंगल बना रही है, कौन सी लाइन, BP और QC, ये दोनों पैरेलल होनी चाहिए। BP मतलब कौन सी लाइन, ये पूरी लाइन AB, QC मतलब कौन सी लाइन, ये पूरी लाइन CD। तो मैं बोल सकता हूं ना कि AB और CD पैरेलल है, कौन से टेस्ट से, Z बन रहा था, तो Alternate Angles Test से मैं बोल सकता हूं कि दोनों पैरेलल है। दिख रहा है सेम पहले जैसा ही है। इसके पहले के सब में हमने क्या किया था, हमको पहले दिया गया था two x equal to two y, उससे हम लोगों ने x इक्वल टू वाई निकाला और फिर प्रूव किया। ये वाले क्वेश्चन में x इक्वल टू वाई निकाला, x इक्वल टू वाई से two x equal to two y किया and then alternate angles test use करके इसको प्रूव किया कि ये पैरेलल है। पक्का समझा आपको? स्टेप समझ में आया क्या किया मैंने? देखो ये जो z बन रहा था, ये z आपको दिया था क्वेश्चन में कि ये जो लाइन है PR और QS, ये लोग पैरेलल है। अगर पैरेलल है तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल आएगा, क्यों? बिकॉज Z है तो Alternate Angles हैं, alternate angles not alternate angles test. Lines parallel हैं और आप लोग एंगल इक्वल प्रूव करते हैं, उसको बोलते हैं Alternate Angles, ठीक है। तो x इक्वल टू वाई आ गया क्योंकि ये x है ये y है, दोनों साइड 2 से मल्टीप्लाई किया तो आया two x equal to two y, इधर भी 2 इधर भी 2, तो two x equal to two y. But two x क्या है, देखो 2x तो ये एंगल है B P Q, and two y क्या है, ये एंगल PQC है ना, PQC ये देखो, बट BPQ और PQC तो Alternate Angles है। देखो यहाँ पे B P Q and P Q C alternate angles मतलब देखो Z बन रहा है, अगर Z बन रहा है और दोनों Z वाले एंगल्स इक्वल है तो मैं बोल सकता हूं कि लाइन जो उनको बना रही है ना, देखो ये तो ट्रांसवर्सल है, कौन सी लाइन बना रही है, ये वाली ऊपर वाली और ये नीचे वाली, ऊपर वाली मतलब ये पूरी लाइन AB और नीचे वाली ये पूरी लाइन मतलब CD, मतलब AB पैरेलल CD। कैसे? Z बन रहा था ना, तो Alternate Angles Test.
आया समझ में? Video पॉज करके खुद से लिख सकते हो क्या ये? एक बार ट्राई करो, आपको 20-25 मिनट जाएंगे लिखने को, पहली बार लिख रहे हो, लेकिन लिखना जरूरी है because ये सेम फिफ्थ क्वेश्चन जैसा ही है, मैंने आपको पूरा स्टेप्स भी बता दिया है। एक बार ट्राई करो कि आपको रीजन समझ में आता है कि नहीं, कैसे लिखते हैं। अगर आपको आधा तक भी आ गया ना राइट, कि सब रीजन नहीं लिखे, थोड़े रीजन मिस हो गए तो भी चलेगा, लेकिन प्रैक्टिस करना है खुद से करने को। Video पॉज करो, फिर मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे लिखते हैं, लेकिन पॉज करके करना तो है ही हर एक बच्चे को। चलो शुरू हो जाओ। जिन लोगों ने खुद से सॉल्व किया है उनको समझ में आएगा कि फिफ्थ क्वेश्चन के स्टेप्स और सिक्स्थ क्वेश्चन के स्टेप्स एग्जैक्ट सेम है। आप अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे ना तो समझ में आएगा कि मैंने तो सिर्फ इरेज करके रिप्लेस किया है, क्योंकि अलग-अलग नाम थे इसमें, बस पूरे का पूरा क्वेश्चन सेम टू सेम मैंने लिखा हुआ है, सिर्फ जो नाम अलग-अलग थे वो कैंसिल करके रिप्लेस कर दिए। तो फिफ्थ ध्यान दिया तो सिक्स्थ भी समझ में आ जाएगा। क्या किया देखो सिक्स्थ में, पहले ray P R bisects B, B P Q, यहाँ पे दिया है देखो P R B P Q का बाइसेक्टर है। अगर बाइसेक्टर है तो मैं बोल सकता हूँ कि बी पी आर ये वाला angle and R P Q ये वाला एंगल। एक बार बड़ा करके बताऊं क्या, देखो P R bisects B P Q, P R bisects B P Q, तो मैं बोल सकता हूं B P R is equal to R P Q और उसको नाम दे दिया X, B P R R P Q X. अब मैं बोल सकता हूं ये बी पी क्यू जो पूरा एंगल है उसको क्या बोलेंगे, B P R plus R P Q, angle addition property. ये पूरा बड़ा एंगल जो है ये दो छोटे एंगल का सम है ना, तो B P Q is equal to B P R plus R P Q, angle addition property. ये दोनों का वैल्यू क्या है, एक्स, देखो यहाँ पे, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस एक्स, तो बी पी क्यू का वैल्यू आ जाएगा टू एक्स। सेम वे में आप जब पी क्यू सी के साथ खेलोगे तो बोलोगे Q S is the bisector of P Q C, therefore P Q S equal to S Q C equal to Y, उसको नाम दे देंगे वाई। ओके, और ये पूरा एंगल पी क्यू सी क्या हो जाएगा, ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल, वाई प्लस वाई हो जाएगा two Y, angle addition property. देखो यहाँ पे सेम जो यहाँ पे लिखा सेम चीज यहाँ पे लिखा, लेकिन नाम चेंज हो जाएंगे because अलग एंगल है। अब उसने क्वेश्चन में क्या दिया, क्वेश्चन में दिया है कि P R is parallel to Q S, ये पी आर और ये क्यू एस एक दूसरे को पैरेलल है, तो यहाँ पे जेड बनता है देखो, तो मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल एंड ये वाला एंगल दोनों इक्वल आएंगे। कौन सा कौन सा एंगल है, R P Q and P Q S. क्यों इक्वल आएंगे, because वो Alternate Angles होंगे। बट आर पी क्यू का वैल्यू क्या है, आर पी क्यू का वैल्यू है एक्स एंड पी क्यू एस का वैल्यू क्या है, पी क्यू एस का वैल्यू है वाई, तो मैं बोल सकता हूँ एक्स इक्वल टू वाई। तो ये एक्स इक्वल टू वाई आ गया, समझा ना, आर पी क्यू का एक्स है एंड पी क्यू एस का वाई है, तो एक्स इक्वल टू वाई आ गया। कहाँ से, फ्रॉम वन एंड थ्री। वन में देखो एक्स वैल्यू लिया है एंड थ्री में वाई वाला वैल्यू लिया है ना। देखो पी क्यू एस वाई है, कहाँ से पता चला, थ्री में से। आर पी क्यू एक्स है वो वन में से पता चला, इसलिए फ्रॉम वन एंड थ्री लिख दिया है ये।
दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों किया? बिकॉज मुझे ये बड़े एंगल्स है ना, इनके बीच में रिश्ता चाहिए, और बड़े एंगल का वैल्यू टू एक्स है और दूसरे बड़े एंगल का वैल्यू टू वाई है, तो इसलिए मैंने ये वाले एक्स और ये वाले वाई को दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर दिया। कर सकते हैं ना, सेम नंबर से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो चलता है। तो two x equal to two आया, रीजन लिखा multiplying both sides by two. Two x क्या है, यहाँ पे देखो इक्वेशन टू में मैंने फाइंड आउट किया है, टू एक्स का वैल्यू है बी पी क्यू, तो टू एक्स की जगह पे बी पी क्यू लिख दिया। टू वाई क्या है, टू वाई देखो यहाँ पे इक्वेशन फोर में फाइंड किया पी क्यू सी, इसलिए रीजन में लिखो फ्रॉम टू एंड फोर मुझे पता चला कि टू एक्स बी पी क्यू है and two y P Q C है। But B P Q and P Q C क्या है, देखो B P Q and P Q C Z बन रहा है, तो वो लोग क्या है, Alternate Angles हैं। अगर ये Alternate Angles हैं और इक्वल हैं तो मैं बोल सकता हूँ ये जो लाइन इनको बना रही है ना, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये दोनों पैरेलल है। ये वाली लाइन मतलब ये पूरी लाइन ए बी, ये वाली लाइन मतलब ये पूरी लाइन सी डी, तो A B parallel C D. क्यों, जेड बन रहा था ना, तो alternate angle test, hence comma proved full stop. आया समझ में? खुद से किया था तो आया, खुद से किया तो कहां तक आपको समझ में आया, क्या प्रॉब्लम आ रहा था? ऐसा अज्यूम मत करो कि आप कोई भी क्वेश्चन पकड़ लेंगे और ऐसे ही आपको पूरा आ जाने वाला है, थोड़ा टाइम लगने ही वाला है। ये पहली बार लाइफ में ऐसा कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो आप। नाइन्थ स्टैंडर्ड का Geometry सबको डिफिकल्ट लगता है पहले, लेकिन एक बार आपको आदत लग गई ना कि क्या पूछ रहा है, हमको क्या पता है, प्रॉपर्टीज हमें जो है दी हुई है या हमको पता है वो यूज करके हम क्या कर सकते हैं, तो आपको ईजी लगने लगेगा। ओके, मैंने आपको बताया कि फिफ्थ और सिक्स्थ, आपको मैं फिफ्थ क्वेश्चन दिखाऊं, आपको समझ में आएगा कि सोल्यूशन एग्जैक्टली मैंने कॉपी किया और वर्ड इरेज करके सिर्फ नाम चेंज किया। देखो तो ये यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है, देखो आप स्टेप्स देखो, मैंने एग्जैक्टली सेम चीज की है, कलर भी देखोगे तो आपको समझ में आएगा मैंने सेम सोल्यूशन यूज किया है यहाँ पे सिक्स्थ में भी। वीडियो पॉज करो, देखो अच्छे से कौन से स्टेप में आपकी मिस्टेक हो रही है। ओके, कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, लेकिन उसके पहले आपको ये पूरा क्वेश्चन तीन चार बार प्रैक्टिस करना है, क्योंकि ऐसे तो आपको डाउट आने ही वाला है। तीन चार बार करोगे तो समझ में आएगा कि इतना डिफिकल्ट नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे अपना सिक्स्थ क्वेश्चन खत्म होता है एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 2.2 खत्म होता है। ओके, तो आज Lecture 2 में मैंने आपको इसके बाकी क्वेश्चंस 4 5 6 करा के ये प्रैक्टिस सेट भी खत्म करा दिया है। आया समझ में? ये छह क्वेश्चंस आपको तीन चार बार एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। आप सोच रहे हो कि बाय हार्ट कर लोगे तो चलेगा, नहीं, नहीं चलेगा। बाय हार्ट करके Geometry कभी नहीं सीख पाओगे।
एक अलग क्वेश्चन पूछ लिया ना जिसमें थोड़ा सा अलग स्टेप है तो आपको नहीं आएगा। जैसे यहाँ पे देखो, ये एट्थ क्वेश्चन जो दिया है या सिक्स्थ क्वेश्चन जो दिया है, यहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि ये बहुत अलग क्वेश्चन है, बहुत अलग क्वेश्चंस नहीं है, ऐसे सेम क्वेश्चंस आपने ऑलरेडी सॉल्व किए हैं, लेकिन ये एग्जैक्टली सेम तो नहीं है। अगर एग्जैक्टली सेम नहीं है और आपने रट्टा मारा है तो आपको ये क्वेश्चंस आएंगे ही नहीं। लेकिन अगर आपने ये फिफ्थ सिक्स्थ क्वेश्चन सारे क्वेश्चन समझ समझ के किए हैं तो आप कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसका मतलब ये है क्या, जैसे ही मैंने फिफ्थ सिखाया सिक्स सिखाया आपको तुरंत समझ में आ जाएगा? आपको तुरंत समझ में नहीं आने वाला, आपको तीन चार बार नोटबुक में प्रैक्टिस करना पड़ेगा। हर स्टेप लिखते वक्त दिमाग लगाना है कि कहाँ से आया, कौन सी प्रॉपर्टी जो पहले सीखी थी वो यूज करके ये स्टेप आया है, ठीक है, तो ही आपको वो समझ में आएगा। तो प्रैक्टिस करिए, ये बहुत ही ईजी लगने वाला है। आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Geometry ईजी लगे। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे Practice Set के डिटेल सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आ जाए। जैसे प्रॉब्लम सेट 2 अब मैं शुरू करूंगा तो उसका जैसे ही वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। अगर सिक्स्थ क्वेश्चन आपने खुद से सॉल्व किया और आपको आया है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बोल सकते हैं कि I solve six question on my own. जब भी आप ऐसा लिखते हैं तो मुझे देखकर बहुत खुशी होती है, क्योंकि मुझे पता चलता है कि जो मैं आपको सिखा रहा हूँ वो आपको समझ रहा है और आप खुद से सॉल्व कर रहे हैं तो भी आपको आ रहा है। Thank you so much for watching this video.